जब जब मानव जाती पर आपदाओं और विपदाओं ने अपना कहड़ाया है तब तब हर उस मुश्किल घड़ी में मानव से लेकर मानवता को बचाने के लिए कोई ना कोई इनसान या संगठन सामने जरूर आया है और जब भी ऐसे मानविय संगठन का नाम लिया जाता है तो जाने अंजाने रेड क्रॉस संस्था का नाम सबसे पहले आता है जो लगभग 1500 साल से भी जादा लंबे समय से मानवता के हित में कारेरत है कहते हैं आवशक्ता अविशकार की जननी है ऐसे ही जब सन 1863 में युद्धों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा था लोग अनंत पीडा से गुजर रहे थे और उनकी कराह सुनने वाला कोई नहीं था तब स्विजर लेंड के हैंडरी ड्यूनेंट ने कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर मानवता को बचाने के लिए इंटरनेशनल कमेटी ऑफ तर रेड क्रॉस की स्थापना की जिसका मिशन खास करके शशस्त्र संगर्षों तथा अन्य आपात स्थितियों के दोरान मानव पीडा को कम करना जीवन और स्वास्थे की रक्षा करना और मानविय गरिमा को बनाए रखना है रेड क्रॉस मानविय कारे सूची में 25 से भी अधिक शेत्रों में कारे रत है जिसमें प्राक्रतिक आपदाओं में सहायता, ब्लड डोनेशन, आर्थिक सुरक्षा, विकलांगों की सहायता, जलवायू परिवर्तन से जूच रहे लोगों के मदद, शिक्षात, तथा युद्ध के दोरान हुए जानमाल की हानी होने पर उनकी देखभाल तथा पीडितो की सहायता करना शामिल है, समय के साथ-साथ, इंटरनेशनल रेड क्रॉस और रेड क्रिसेंट मुव्मेंट दुनिया का सबसे बड़ा मानविय नेटवर्क बना, जो आज दुनिया के हर देश में मौजूद है, और लाखों स्वयम सेव को द्वारा समर्थित है, हर वर्ष आठ मई को मनाए जाने वाले रेड क्रॉस डे का उद्देश हर आम इंसान को इस मानविय गतिविधी के लिए चागरूप करना है, लगभग 10 करोर वॉलिंटियर्स वाली इस रेड क्रॉस संस्था से जुड़ने वाली 50 प्रतिशत महिलाएं हैं, जो दुनिया के लगभग 190 देशों में अपना योगदान दे रही हैं, वहीं रेड क्रॉस चार बार नोबल प्राइस अपने नाम करने वाली संस्था है, रेड क्रॉस संस्था भारत में भी स्वतंतर रूप से हर मुश्किल घड़ी में अपना योगदान देती आई है, बहुत ही गर्व की बात है कि हमारा IMC परिवार भी समय समय पर इस संस्था में योगदान देता रहता है, रेड क्रॉस डे पर आज समस्थ IMC परिवार आप से भी विनम्र अनुरोध करता है, कि जितना हो सके मानवता के इस नेक कारे में अपना योगदान दे और इसकी शुरुवात लोगों को इसके प्रती चागरूप करके करें, याद रखें, मानवता से बड़ा कोई धर्म नहीं, गुड़ IMC